Hello friends, welcome to my channel IGNOU assignment Guru. क्या जून 2020 वाले स्टूडेंट को Exam Form दोबारा भरना होगा अगर वो दिसंबर में एग्जाम देना चाहते हैं तो? अगर भरना होगा तो कैसे भरना होगा, नहीं भरना होगा तो उसमें क्या करना पड़ेगा, इस, इस वीडियो में जो है हम उसी के बारे में बात करने वाले हैं। सो मेक श्योर आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। फ्रेंड्स देखिए, Exam Form को जो है मैंने ओपन कर लिया है। इसमें जो है आपके सेवन्थ, एट्थ, नाइन, टेंथ, ये चार पॉइंट जो है सबसे IMPORTANT पॉइंट जो है होने वाले हैं। तो चलिए इन सभी को हम जो है रीड कर लेते हैं वन बाय वन। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सेवन्थ पॉइंट की, जिसमें कि आपको ये चीज़ बोली गई है कि स्टूडेंट ने अगर अपनी एग्जामिनेशन फ़ी को जो है पे कर दिया था, उनकी होल टिकट जनरेट नहीं हुई थी या फिर होल टिकट जनरेट हुई थी लेकिन वो अपने एग्जाम देने के लिए नहीं गए थे, तो उन Students को जो है परमिट किया जाएगा, permitted to appear in December exam without paying examination fees. यानी कि वो जो है दिसंबर के एग्जाम दे पाएंगे लेकिन उनको जो है अपनी फीस दोबारा से पे नहीं करनी होगी और आपकी होल टिकट जो है जनरेट हो जाएंगी। लेकिन यहाँ पे ये कहीं नहीं लिखा कि आपको Exam Form भी नहीं भरना है, आपको जो है Exam Form फिल करना होगा। आप सभी सोच के देखिए कि अगर आपके हर साल जो है इग्नू में ऐसा होता है कि आपके एग्जाम सेंटर जो है चेंज हो जाते हैं, यानी कि जो एग्जाम सेंटर आपके पिछले सेमेस्टर या फिर पिछले ईयर में थे वो जो है इस साल नहीं हो पाते हैं, या फिर एग्जाम सेंटर में बहुत ज़्यादा चेंजेस आते हैं, कभी कोई कॉलेज आता है कभी कोई कॉलेज आता है। या तो इस चीज़ के रिगार्डिंग आप खुद सोच के देखिए कि जो आपने पहले अपना एग्जाम सेंटर चूज किया था क्या वो इस साल होगा कि नहीं होगा। तो सिंपल सी बात है, आपको जो है Exam Form को दोबारा फिल करना होगा, लेकिन आपको जो है फीस को दोबारा पे नहीं करना होगा, लेकिन आपको Exam Form को जो है दोबारा से भरना होगा। यहाँ पे देखिए ये चीज़ नहीं लिखी हुई कि आपको Exam Form नहीं भरना है, यहाँ पे कहीं भी ये चीज़ जो है कहीं पे मेंशन नहीं है। तो अगर आप दिसंबर में अपना एग्जाम देना चाहते हैं तो दिसंबर का Exam Form है, आपको इसको फिल करना होगा। अगर आप जून 2020 टी वाले स्टूडेंट है, अगर आपकी होल टिकट जनरेट हुई थी, यानी कि आपके एग्जाम सितंबर में थे, अगर आप फाइनल ईयर वाले स्टूडेंट थे, अगर आपकी होल टिकट जनरेट हुई थी बट आपने एक भी एग्जाम नहीं दिया था, एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, अगर आपने सारे के सारे एग्जाम जो है स्किप किए थे, आपने एक भी एग्जाम नहीं दिया था, तो वो जो है आप एग्जाम दे सकते हैं बिना किसी फी पे किए, लेकिन आपको Exam Form को जो है फिल करना होगा। एट्थ पॉइंट में देखिए ये लिखा हुआ है कि अगर मान लीजिए आपके फाइनल, आप जो है फाइनल ईयर के स्टूडेंट थे, आपकी होल टिकट जनरेट हुई थी, जिसमें कि आपने सोचा कि चलिए पांच एग्जाम में अभी मतलब आपके पांच एग्जाम थे जिसमें से आपने सोचा तीन एग्जाम तो मैं अभी दे दूंगा और तीन एग्जाम जो है मैं दिसंबर में दूंगा, या दो एग्जाम सॉरी दो बचे ना पांच हो गए थे, तो दो एग्जाम जो है मैं दिसंबर में दूंगा। तो इस चीज़ के लिए आपको जो है दोबारा से Exam Form भरना होगा, लेकिन उसमें उस सब्जेक्ट की जो है फी आपको दोबारा से पे करनी होगी जिसका भी आप एग्जाम दे रहे होंगे। क्योंकि देखिए यहाँ पे यही लिखा हुआ है कि in case student has appeared in any of the course in September या October, wish to appear in December for the rest courses has to submit a fresh exam form, यानी कि fresh online exam form for the rest courses. उसके लिए आपको जो है दोबारा से फी पे करनी होगी, इस चीज़ का भी जरूर ध्यान रखिएगा। अगर आप फाइनल ईयर के स्टूडेंट थे, आपने आधे एग्जाम जो है सितंबर अक्टूबर में दे दिए थे, लेकिन आपने सोचा था आधे एग्जाम जो है आप दिसंबर में देंगे, तो उसके लिए आपको दोबारा से एग्जाम फ़ी पे करनी होगी। लेकिन अगर आप फाइनल ईयर के स्टूडेंट थे, आपने एक भी एग्जाम नहीं दिया था, यानी कि आपने पूरे एग्जाम जो है स्किप किए थे, तो वो एग्जाम भी आप दिसंबर में दे सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको एग्जाम फ़ी पे नहीं करनी होगी। सिंपल अपना Exam Form जो है भर के सबमिट करना होगा। वो भी जो है मैं आपको आगे चल के दिखाने वाला हूँ। ठीक है, अगर मान लीजिए आपकी बैक आई है, काफ़ी सारे स्टूडेंट जो कमेंट वगैरह में पूछ रहे थे कि उनकी बैक आई है तो उनको क्या करना पड़ेगा, उनको भी जो है दोबारा Exam Form भरना पड़ेगा एंड वो दिसंबर में अपने एग्जाम दे पाएंगे। मान लीजिए आपने सितंबर अक्टूबर में अपने एग्जाम दिए थे, आपकी बैक आ गई है, आप जो है उसका एग्जाम देना चाहते हैं, उनका रिजल्ट आपको पता होगा, अगर आपको नहीं पता तो बता देता हूँ। अगर आपने सितंबर अक्टूबर के एग्जाम में अटैम्प्ट की है तो आपको बता दूं आपका रिजल्ट भी जो है इग्नू ने डिक्लेयर कर दिया है। सो आप जो है रिजल्ट चेक कर सकते हैं इग्नू की ऑफिशियल वेबसाइट पे, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। आप यहाँ पे जाएंगे, सो देखिए यहाँ पे सबसे पहले जो है आपका लिखा हुआ है, सो आप इसको ओपन करेंगे तो देखिए बारह अक्टूबर को जो है लास्ट अपडेट हुआ है। तो आपको बता दूं आपका जो है रिजल्ट भी आ चुका है, तो आप रिजल्ट अपना चेक करते रहिएगा। अगर आपको लगे कि आप जो किसी सब्जेक्ट में फेल हो चुके हैं, यानी कि आपके जो है पासिंग मार्क्स नहीं आए, तो उसके लिए भी जो है आप Exam Form दिसंबर का फिल कर सकते हैं, बट उसके लिए आपको जो है एग्जाम फी को पे करना होगा। और देखिए टेंथ पॉइंट जो है लिखा हुआ है, जो कि मैंने आपको वीडियो में शुरू में बताया था, अगर आपको एग्जाम सेंटर चेंज करना है तो आपको जो है फ्रेश Exam Form भरना होगा, लेकिन उसके लिए जो है आपको कोई भी एडिशनल फी जो है पे नहीं करनी होगी। सो यही जो थे आपके चार पॉइंट थे सबसे IMPORTANT. उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, मैंने जो एक Exam Form ओपन कर लिया, ये बीसीए प्रोग्राम के लिए Exam Form है, जिन्होंने अपने एग्जाम दिए थे, फाइनल ईयर के स्टूडेंट है ये, इन्होंने अपने एग्जाम दिए थे सितंबर के मंथ में, लेकिन इन्होंने अपने एग्जाम के लिए फॉर्म भरा था लेकिन एक भी एग्जाम नहीं दिया था। सो आप यहाँ पे जाके जो चेक कर सकते हैं, जब से आप अपना वहाँ पे देखिए एग्जाम फॉर्म में आप जाएंगे, यहाँ पे आपको डिक्लेरेशन पे क्लिक करके प्रोसीड टू फिल करना है। उसके बाद देखिए सबसे पहले तो यहाँ पे आपको प्रोग्राम कोड सेलेक्ट करना है, उसके बाद यहाँ पे आपको अपना एनरोलमेंट नंबर रखना है, रीजन सेलेक्ट करके जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे, अगर आपने सितंबर में आपके एग्जाम थे, आप फाइनल ईयर के स्टूडेंट थे, तो यहाँ पे देखिए एक चीज लिखी हुई आएंगी, course and course code and centre already filled T June 2020। So ये जो है आपका चेंज हुआ है आपके Exam Form के अंदर। सो यहाँ पे देखिए साफ साफ लिखा हुआ है will be applicable for December 2020 T. तो इन्होंने एक भी एग्जाम जो है अपना नहीं दिया था। तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं इनका सेंटर कोड लिखा है। अगर आपको इस सेंटर कोड को चेंज करना है तो आप यहाँ पे जाएंगे, हालांकि अभी के लिए लिस्ट में जो है एरर आ रहा है, लेकिन आप बाद में जाके चेक कर सकते हैं। तो अपना जो है आप एग्जाम सेंटर यहाँ पे सिलेक्ट कर पाएंगे जो सा भी आपको चाहिए होगा। फॉर एग्जाम्पल के लिए अगर मैं बात करूँ अशोक विहार वाला चाहिए तो आपको जो है यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। सिंपली आप जो है अपना ये एग्जाम सेंटर इस तरह से जो है चेंज कर पाएंगे अगर आप जून 2020 टी वाले स्टूडेंट हैं, अगर आप फाइनल ईयर के स्टूडेंट थे, या फिर अगर आप नॉन फाइनल ईयर के स्टूडेंट थे तब भी आपका जो है यही चीज़ जो है अप्लाई होंगी। आपको सिंपली बस अपना, अगर आपने पहले Exam Form भरा था, आपको अपना प्रोग्राम सेलेक्ट करके सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद नीचे जो है आपका लिखा आ जाएगा कि आपने ऑलरेडी कौन से कोर्सेज के लिए जो है अपना जून 2020 का Exam Form जो है फिल किया था।
और उसके बाद देखिए यहाँ पे एक चीज़ लिखी हुई है, do you want to add more courses. So अगर आपको ने एग्ज़ाम दिया था अपने सितंबर का, ठीक है, अगर फाइनल ईयर वाले स्टूडेंट की मैं पहले बात कर लेता हूँ, फाइनल ईयर वाले स्टूडेंट है, अगर आपने सितंबर अक्टूबर में एग्जाम दिए थे अपने, लेकिन आपने कुछ एग्जाम दिए थे, कुछ एग्जाम आपने नहीं दिए थे, तो यहाँ पे जो है आपको ऐड करना पड़ेगा मोर कोर्सेज को। यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है येस, येस के बाद जो है आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा अपना कौन सा एग्जाम जो है आपने नहीं दिए थे, तो उनके लिए आपको जो है दोबारा से एग्जाम फी पे करनी होगी। अगर आपने सारे एग्जाम जो है स्किप किए थे, मान लीजिए इन स्टूडेंट ने सारे ही अपने एग्जाम को स्किप किया है, ये फाइनल ईयर के स्टूडेंट थे या फिर नॉन फाइनल ईयर वाले स्टूडेंट थे, तो उन्होंने अपने सारे एग्जाम स्किप किया है, तो यहाँ पे जाके अगर आप कोई और कोर्स ऐड करना चाहते हैं, मान लीजिए आपका सेमेस्टर बेस्ड है या फिर आप कोई और कोर्स का एग्जाम देना चाहते हैं, तब तो आपको उस, सिर्फ उसी एग्जाम की जो है फी पे करनी होगी। अगर आप और किसी का एग्जाम नहीं देना चाहते, सिर्फ यही कोर्सेज है जो भी आपके यहाँ पे लिखे हुए हैं, इन्हीं कोर्सेज का सिर्फ आप एग्जाम देना चाहते हैं, तो आपको जो है दोबारा से Exam Form फिल नहीं करना है, कोई और आपको फी जो है पे नहीं करनी होगी। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है do you want to add more courses, इस पर आपको नो कर देना है। असाइनमेंट पे आपका ऑलरेडी यस हो रखा है, उसके बाद आप सबमिट करेंगे तो आपको जो है जीरो रुपीज़ फी दिखाएगा, आप जो है उसको पे कर पाएंगे। तो यही था आज की इस वीडियो में। I hope आपको जो है समझ में आ गई होंगी कि अगर आप नॉन फाइनल ईयर वाले स्टूडेंट हैं, अगर आप दिसंबर में Exam Form देना चाहते हैं, एग्जाम देना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको Exam Form भरना होगा, लेकिन आपको फी जो है पे नहीं करनी होगी। एग्जाम सेंटर चेंज करना है तो ऊपर जाएंगे, आपको लिस्ट मिल जाएंगे, आप एग्जाम सेंटर जो है यहाँ पे आके सिंपली जो है अपना एग्जाम सेंटर चेंज कर पाएंगे। उसके लिए आपको जो है कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। उसके लिए आपको कुछ भी एडिशनल पे वगैरह कुछ भी ऐसा कुछ करने की जो है ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप जो सिंपली यहाँ पे आके अपना एग्जाम सेंटर को जो है चेंज कर सकते हैं। जैसे कि अभी के लिए इनका ऑलरेडी 29089 है, अगर मैं इसको चेक करूँ तो ये जो है अभी शायद अवेलेबल नहीं होगा, एक बार चेक कर लेते हैं। तो देखिए 86 तक है, 89 जो है यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। तो इसी चीज़ के बारे में जो है मैं आपको बात कर रहा था कि इस आपके जो है एग्जाम सेंटर चेंज होते रहते हैं, तो इसलिए जो है हर किसी स्टूडेंट को अपना Exam Form जो है फ्रेश भरना कंपलसरी है, चाहे आप जून 2020 में नॉन फाइनल ईयर के स्टूडेंट हो, चाहे आप फाइनल ईयर के स्टूडेंट हो। तो इसको आपको सिलेक्ट करके ये सारी चीज़ें भी आप जो है जरूर फिल कर दीजिएगा। अगर आपको फिल करनी नहीं आती है तो उसके लिए मैं डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा, तो उस चीज़ का आप थोड़ा सा वेट कीजिएगा। उसके बाद आपको सिंपल सबमिट पे क्लिक करना है। फी जो है आपको पे नहीं करनी पड़ेगी अगर आपने सारे एग्जाम स्किप किए थे अपने, कोई सा भी एग्जाम नहीं दिया था, चाहे वो आप फाइनल ईयर के स्टूडेंट हो चाहे आप नॉन फाइनल ईयर वाले स्टूडेंट हो, तो आपको जो है एग्जाम फी पे नहीं करनी होगी।